हेई गाईज वेलकम तो इन्फोटेक प्लस और वेलकम अगें टू आनियोटेक वीडियो फ्रेंज जब से हमारे डिवाइस में MUI 11 का अपडेट आया है तब से हमारे डिवाइस के बैटरी बैकप हो बहुत जादा डिक्रीज हो गया है इवे नगर मैं किसी भी फोन की बात करूँ चाहे वो रेडमी नोट सेबन प्रो हो चाहे वो रेडमी नोट सेबन हो चाहे वो रेडमी नोट सेबन एस हो इन सारे ही devices में battery backup बहुत जादा decrease होगा क्यों कि जितने भी हमारे phones में update बहुत जादा buggy updates है और सारे बहुत जादा bugs है इसके चक्कर में बहुत जादा problems आ ने है जिसमें सबसे बड़ी जो problem है बहुत sean कुछ ऐसे options और कुछ ऐसी tricks बताने वाला हूं जिनको apply करने के बाद definitely आप अपने battery backup को काफी ज्यादा बढ़ा सकते हैं और अपने use में लेकर उसको जितने भी आप काम करते हैं वो बहुत ज्यादा increasement हो जाएगा जिससे के कोई भी चीज़ आप यूज़ करते हैं अपने device में जो battery backup बहुत ज़्यादा कम हो जाता है सारी चीज़ों को अच्छे से use कर पाएं तो इस वीडियो में आपको सारी tips सारी settings और सारे options के वारे में बताने वाला हूं जो apply करके definitely आप अपने battery backup को काफी हद तक बढ़ा सकते हैं और बहुत ज़्यादा यूज़ में ले सकते हैं तो गाईज अगर आप ये जानना चाहते हैं कि ये सारी settings सारे options और सारी चीज़े क्या हैं जिससे आप battery backup को बढ़ा पाएं तो फिर ये वीडियो आप लास तक का देखते रही है और चैनल पेकर पह बहुत ज़्यादा decrease हो जाता है और उसको apply करने के बाद बहुत ज़्यादा आपका increase हो जाएगा वो क्या है वो कैसे apply करना तो finally setting में चले जाईए उसके बाद scroll down करके आप चले जाईए battery and performance में like this और इस तरीके से आप जैसे यहां पर आजाएं तो उसको आपको एक option नीचे यूज कर रखे हैं और install कर रखें तो वो हमारे सारे ही काम के होते हैं even अगर कुछ ऐसे काम के नहीं होते हैं फिर भी हम उनको अपने device में रखना चाते हैं उनको delete करना नहीं चाते हैं बट हम उनको use करते हैं कभी कभी और उनको delete नहीं करना चाते हैं जैसे कि Amazon shopping हो गया application आपके battery backup को बहुत ज़्यादा decrease करते रहते हैं तो हमें क्या करना है तो हमें ऐसे अगर कोई भी application अपने device में रखे हुए जिनको हम delete भी नहीं करना चाते हैं और उनको use भी करना चाते हैं और उनको delete नहीं करना चाते हैं बट वो application आपके जो background की activity है उसमें active रहते हैं बहुत सा ऐसे application है जो आपके battery backup को बहुत ज्यादा हद तक कम कर देते हैं और बहुत ज्यादा battery backup जो यहाँ पे वो कम हो जाता तो आपको यहाँ पर करना क्या तो finally आप देख सकते हैं सबसे नीचे जो option मिलेगा जिस application को आप नहीं यूज करते हैं काफी लंबे टाइम तक तो उसके लिए आपको यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे एक option मिलेगा जब किसी भी application के आप अंदर जाते हैं चलो पहले हमें start से दिखा देते हैं जिससे का मैं जो shopping है और उसके बाद मैं देख सकता हूं यहाँ पर बहुत सारी चीज करते हैं तो आपका बैटरी बेकप बहुत जादा सेफ हो सकता है क्योंकि अगर यह रन करता रहेगा तो आपका बैटरी बेकटरी यहाँ पर कम होता रहेगा तो इसी तरीके सा सारे applications को आपको restricted कर देना है लेकिन इनको जब आप यूज करेंगे तो इनको manually यूज कर सकते है लेकिन यह background में activity नहीं करेगा कोई भी जिससे आपका बैटरी बेकप बहुत जादा बढ़ा देगी और even इस सेटिंग से आप अपने फोन का data भी काफी हद तक सेफ कर सकते हैं जैसे का अपने फोन में जो data यूज करते हैं वो भी काफी हद तक सेफ होगा और बैटरी setting में चले जाना है तो finally बहुत से option मिलेंगे लेकिन हमें setting में जाना है और setting में जाने के बाद आपको यहाँ पर option एक मिलेगा auto updates app के वारे में और जैसे ही आप इस पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर तीन option मिलेंगे लेकिन आपको जो why default set होगा वो over any network पे set होगा लेकिन यह यहाँ पर आपको जो set कर लेना वो यहाँ पर don't updates auto updates पे set कर लेना उसके बाद done कर देता है तो यह क्या करता है तो जितने भी application आपके जो है updates यहाँ पर पढ़े रहते हैं यह automatically background में उनको update करता रहता है करता रहता है जिससे आपका phone का battery backup तो कम होता ही होता है even यहाँ पर आ 1.8 GB का है लेकिन मैं इसको automatic पे नहीं रखता हूँ अगर automatic पे होता है तो मेरा phone का battery backup तो कम होता ही होता लेकिन यहाँ पर मेरा सारा data भी चला जाता है इसलिए आपको यहाँ पर इसको do not update पे कर देना है और उसके साथ ही आप यहाँ पर इसको manually check कर सकते हैं रोज जाके अग काफी हद तक सेफ हो जाएगा तो यह काफी अप्छा option है इसको आप अपने phone में बात करते हैं यह काफी जादा useful आपके device के लिए होने वाली है इससे भी आपका battery backup काफी हद तक बढ़ जाएगा और आप इसको use mail ले सकते हैं यह बहुत simple सी चीज है लेकिन यह battery backup बहुत जा रखा है आपको दिखाने के लिए लेकिन इसको आपको on करके नहीं रखना है क्योंकि एक ऐसा option है जितने भी आपके phone में email होते हैं जितने भी messaging बगएर और बहुत सारी चीज़े जैसे कि email हो गया आपके contacts हो गया और बहुत सारी ऐसी activity है यह automatically sync करता रहता है जिससे आपका battery backup घड जाएगा क्यों घड जाएगा क्योंकि उसका reason यह है क्योंकि आपके phone के ऊपर अगर कोई भी load होता है जिसे का अगर निट चल रहा है तो प्रोसेसर पर definitely load रहेगा ही रहेगा अगर जब प्रोसेसर पर load रहेगा तो battery backup definitely कम हो गई होगा क्योंकि अगर कोई चीज़ वह यहीं मिल जाता है auto brightness का तो यह आपको on करके रखना है हमेशा इसलिए है क्योंकि यहाँ पर auto brightness पर on करके रखते हैं तो आपको कहीं अगर night हो जाती है यह मतलब कुछ ऐसी activity है जहाँ पर कुछ ज़रूरत नहीं है इसकी तो यह automatically उसको कम कर देगा इस तरीके से और अगर एक यह option और इसको हमें कैसे यूज करना उससे कैसे हम अपना battery backup काफी सेफ कर सकते हैं तो finally setting में चले जाए है setting में जाने के बाद आपको यहाँ पर option मिलेगा battery and performance का अगेन और उसके बाद आपको यहाँ पर एक option मिल जागा battery saver का तो देख सकते हैं यह battery saver एक ऐसा option है जो बहु यूज कर मेरा यह device blur कर रहा है तो यह आप देख सकते हैं तो यहाँ पर अभी यह simple सा देख रहा है जैसे मैं इसको apply करूंगा तो यह जो थोड़ा सवा है देख सकते हैं यह yellow color का यहाँ पर हो गया है यानि कि battery saver जो है यहाँ पर apply हो चुका है अब यह battery saving mode में चला गया device अ finally scroll down कर लीजिए उसके बाद आपको यहाँ पर एक option मिलेगा यह GPS का क्योंकि बहुत सारे users ऐसे हैं जो इसको हमेशा enable करके रखते हैं और आप जैसे भी अपने phone का data on करते हैं तो यह background में हमेशा run करता रहता है और यह आपकी location को हमेशा track करता रहता है जिससे आपका battery backup definitely कम हो करते हैं कोई भी चीज सर्च करना चाहते हैं तो तो manually इसको आप check करके देख सकते हैं और इसको tap करके on या off कर सकते हैं finally इसको अगर use में नहीं लेना है तो इसको हमेशा off करके ही रखना है और उसके साथ भी हम बहुत से application use करते हैं इस तरीके से देख सकते हैं यह सारे application background मे इसको apply कर लेना और आप अपना battery backup बहुत जाला है अपने friends में इसको share कीजिए और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को subscribe करके bell icon जरूर प्रेस कर लें जिससे future में कोई video upload करूँ वो आपको सबसे पहले मिल जाएगा तो मिलता हूं next to you में thanks to watching I see you in the next one